Eczema एक कॉमन क्रॉनिक कंडीशन है जो दुनिया के लाखों लोगों को अफेक्ट करती है। ये स्किन के इन्फ्लेमेशन, क्रस्टिंग और स्केलिंग का कारण बनती है। इससे स्किन लाल, सूखी और खुजलीदार हो जाती है। Eczema स्किन के किसी भी एरिया पर हो सकता है। ये सभी उम्र के लोगों को अफेक्ट करता है, लेकिन शुरू अक्सर बचपन में होता है। Eczema इन्फेक्शियस नहीं है, ये दूसरों से और दूसरों को नहीं फैलता। ये अक्सर परिवारों में होता है, जिससे जेनेटिक्स इन्वॉल्व होने का सिग्नल मिलता है। एनवायरमेंटल ट्रिगर्स Eczema के symptoms को और खराब कर सकते हैं। Eczema के पांच मेजर टाइप्स होते हैं, जिनके symptoms type to type vary करते हैं। Atopic dermatitis सबसे कॉमन टाइप ऑफ Eczema होता है। यह अक्सर बचपन में शुरू होकर उम्र के साथ इंप्रूव होता है। जब त्वचा किसी सब्सटेंस पर रिएक्ट करती है तब Contact dermatitis होता है। ये चीजें साबुन, detergent या chemicals हो सकती है। Dyshidrotic eczema हाथों पैरों पर छोटे खुजलीदार फफोले blisters बनाता है। Nummular eczema स्किन पर सिक्के के आकार के पैचेस बनाता है। सेबोरिक डर्मेटाइटिस उन एरियाज को अफेक्ट करता है जहां तेल ग्रंथियां यानी कि ऑयल ग्लैंड ज्यादा होती है, जैसे कि सर। Eczema के symptoms person to person vary करते हैं। ड्राई सेंसिटिव स्किन और खुजली आना इसके सबसे कॉमन symptoms है। खुजलाने से खुजली और बढ़ सकती है और त्वचा को डैमेज कर सकती है। अफेक्टेड स्किन पर लाल, सूखे, सूजे हुए पैचेस दिखाई देते हैं। समय के साथ त्वचा मोटी, खुरदरी और स्केली हो जाती है। फफोले बन सकते हैं जिनसे पानी निकल सकता है और वे क्रस्टी हो सकते हैं। Eczema की इंटेंसिटी कम ज्यादा होती रहती है और ये साइकिल रिपीट होते रहता है। Eczema का एग्जैक्ट कॉज अभी अज्ञात है। अनुवांशिक और एनवायरमेंटल फैक्टर्स का कॉम्बिनेशन इसमें रोल प्ले कर सकता है। अगर आपके फैमिली मेंबर को Eczema है तो आपको भी इसका खतरा हो सकता है। अफेक्टेड लोगों की त्वचा का नेचुरल प्रोटेक्टिव बैरियर कमजोर होता है। इससे त्वचा में नमी बनाए रखने की एबिलिटी कम हो जाती है। कई एनवायरमेंटल फैक्टर्स इसको ट्रिगर कर सकते हैं। साबुन, detergent, स्किन केयर प्रोडक्ट्स, ठंडा या सूखा मौसम, वुलन या सिंथेटिक फाइबर के कपड़े, तनाव और इमोशनल फैक्टर्स, पसीना या शरीर का अधिक तापमान, पराग, पोलन, धूल, पालतू जानवरों की रूसी कॉमन ट्रिगर्स में शामिल है। डायग्नोसिस आमतौर पर त्वचा की जांच करके किया जाता है। डॉक्टर एग्जामिन करने के साथ आपके symptoms और फैमिली हिस्ट्री के बारे में पूछ सकते हैं। ट्रिगर का पता कभी-कभी एलर्जी की जांच से भी लगा सकते हैं। Contact dermatitis की जांच एक स्किन पैच टेस्ट से की जाती है। Eczema को अक्सर दूसरे स्किन कंडीशंस के साथ कंफ्यूज किया जा सकता है। इस कंफ्यूजन को दूर करने, डायग्नोसिस को कंफर्म करने और सही ट्रीटमेंट रिकमेंड करने में डॉक्टर मदद कर सकते हैं। लेटेस्ट मेडिकल एडवांसेस की वजह से Eczema को इफेक्टिवली कंट्रोल करना आसान हो गया है। ट्रीटमेंट symptoms को कम करने और फ्लेयरअप्स को रोकने पर सेंटर्ड होती है। त्वचा को मॉइस्चराइज करना इलाज का सबसे इंपॉर्टेंट पहलू है। नहाने के तुरंत बाद मॉइस्चराइजर लगाएं। मोटी परत वाले क्रीम या ऑइंटमेंट्स लोशन से बेहतर होते हैं। ये अवेलेबल मॉइस्चर को बेटर ट्रैप या लॉक कर सकते हैं। गर्म पानी से बचे, ये स्किन को और ड्राई करता है। माइल्ड साबुन और detergent का इस्तेमाल करें, इससे स्किन कम इरिटेट होती है। फ्लेयर अप के दौरान टॉपिकल स्टेरॉइड्स अक्सर प्रिस्क्राइब किए जाते हैं। स्टेरॉइड्स इन्फ्लेमेशन और खुजली को कम करते हैं। गंभीर मामलों में ओरल मेडिकेशंस या लाइट थेरेपी का उपयोग भी किया जाता है। एंटीहिस्टामिनिक्स खुजली को कम और स्लीप को इम्प्रूव करने में मदद कर सकते हैं। इन्फेक्टेड स्किन को एंटीबायोटिक से ट्रीट करते हैं। फ्लेयर अप को रोकने में ट्रिगर से बचना और अच्छी स्किन केयर इंपॉर्टेंट है। स्किन को डेली मॉइस्चराइज करें even when your skin seems normal. त्वचा को इरिटेट करने वाले कपड़े अवॉइड करें और मुलायम कपड़े जैसे सूती पहने। लंबे गर्म स्नान के बजाय छोटे गुनगुने शॉवर ले। ड्राई वेदर में हवा को नम रखने के लिए ह्यूमिडिफायर यूज करें। खुजलाने से बचे, इससे त्वचा की कंडीशन और खराब हो सकती है। नाखूनों को छोटा रखें ताकि खुजलाने से त्वचा को नुकसान ना हो। नाखूनों को वैसे भी छोटा रखना हाइजीनिक होता है। स्ट्रेस फ्लेयर अप को ट्रिगर कर सकता है, इसलिए तनाव को इफेक्टिवली मैनेज करना सीखे। अपने पर्सनल ट्रिगर्स को आइडेंटिफाई करें और उनसे बचना सीखे। Eczema के साथ जीना चैलेंजिंग तो है, but it can be managed effectively. Intense खुजली से आपकी नींद अफेक्ट हो सकती है। Visible flare up self esteem पर भी असर डाल सकता है। अपनी कंडीशन के बारे में खुद को एडुकेट करें। परिवार, दोस्तों और स्वास्थ्य सेवाओं से सपोर्ट ले। Joining eczema support groups can provide helpful tips and encouragement. इससे कंडीशन को बेटर मैनेज करने में मदद मिलती है। अगर आपकी कंडीशन गंभीर या बिगड़ रही हो, डेली रूटीन या स्लीप अफेक्ट हो, ओवर द काउंटर मेडिकेशंस काम नहीं करे, रिसाव, क्रस्टिंग या स्केलिंग जैसे इन्फेक्शन के symptoms दिखाई दे तो डॉक्टर को दिखाए। हेल्थ केयर प्रोवाइडर एक पर्सनलाइज्ड प्लान बनाने में मदद कर सकते हैं। करेक्ट अप्रोच, प्रोफेशनल हेल्प और राइट स्किन केयर रूटीन के साथ आप Eczema को कंट्रोल कर सकते हैं और कंफर्टेबल लाइफ जी सकते हैं। With that said guys, we end this video. अगर आपके पास कोई क्वेश्चंस या डाउट्स हो तो प्लीज कमेंट बिलो। एडियोस।